Positive psychology की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है और आज की क्लास happiness से रिलेटेड है। लास्ट क्लास में हमने happiness के बारे में जाना था और उससे रिलेटेड ही ये भी क्लास है। इसमें हम हेडोनिक और यूडेमोनिक दो व्यूज़ की बात करेंगे, हेडोनिस्टिक एंड यूडेमोनिस्टिक व्यूज़। अब इनको थोड़ा सा एक मैं पहले आपको एक ब्रीफ में इंट्रो दे देता हूँ कि दोनों चीज़ें हैं क्या। तो जो ये सुखवाद हेडोनिक दृष्टिकोण है, ये एक्चुअली रिलेटेड करता है, मतलब ये किससे रिलेट करता है, ये व्यक्तिगत सुख से संबंधित है। जब व्यक्ति अपने व्यक्तिगत लक्ष्यों की प्राप्ति कर लेता है और उससे जो उसको प्रसन्नता मिलती है तो उसे हम हेडोनिक सुखवाद कहते हैं। और जब जो व्यक्ति है उसको कोई ऐसा कार्य करके प्रसन्नता मिलती है जो उसके साथ-साथ और बाकी लोगों के लिए भी अच्छा हो, या कोई ऐसी उपलब्धि हासिल करता है जिसे आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, जो मैस्लो ने नीड हायरार्की थ्योरी दी थी, तो नीड हायरार्की थ्योरी में मैस्लो ने सबसे ऊपर रखा था सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को। तो जब उस टाइप का कोई happiness व्यक्ति को फील होता है, लाइक आप समझ सकते हैं जैसे संत महात्मा ऋषि लोग जो उनको ध्यान समाधि इस टाइप की फीलिंग, या आप सोशल वर्क में कुछ ऐसा करते हैं कि उससे बहुत एक अलग सी फीलिंग आती है। जैसे कई बार आप किसी की हेल्प करते हैं तो हेल्प करने के बाद जो एक फीलिंग आती है, कोरिलेट कर सकते हैं कि वो फीलिंग जो होती है उसे हम यूडेमोनिक व्यूज़ या Eudiamonic Happiness कहते हैं। तो ये तो हो गया एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन। अब हम थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। जैसे सुखवाद को अंग्रेजी भाषा में Hedonism, Hedonism कहा जाता है और Hedonism यूनानी शब्द हेडोन का, हेडोन से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है सुख। तो अगर इसके हम शाब्दिक अर्थ की बात करें, शब्दों के आधार पर इसको हम डिफाइन करें, तो हम कह सकते हैं कि वह मत जो सुख को मानव जीवन का परम लक्ष्य मानता है उसे हम सुखवाद कहते हैं। सुखवाद किसे कहेंगे? सुखवाद एक ऐसा मत है जो व्यक्ति के जीवन का सबसे अल्टीमेट लक्ष्य मानता है सुखी रहना। अब वही सेलिगमैन की बात करें तो सेलिगमैन ने कहा कि सुखद जीवन प्रसन्नता के हेडोनिक पहलू को दर्शाता है। सुखद जीवन किसको दर्शा रहा है? तो सुखद जीवन प्रसन्नता के हेडोनिक पहलू को दर्शाता है।
इसको और थोड़ा डिफाइन करें तो जब प्रसन्नता के लिए, मतलब जिस चीज़ से आपको प्रसन्नता मिलती है उसके लिए जो चीज़ें करना ज़रूरी होती है, यानी प्रसन्नता की आवश्यकताओं के पूरा करने या पूर्ति करने से व्यक्ति को प्रसन्नता मिलती है। मतलब आपको जो चीज़ें, जैसे मान लो कि आपको बर्गर खाने से प्रसन्नता मिलती है और आपने, आपको बर्गर की नीड है और बर्गर खा लिया आप, तो उससे क्या होगा? उससे आपको प्रसन्नता मिलेगी। तो वही चीज़ यहाँ पे बताया गया कि प्रसन्नता की आवश्यकताओं के पूरा होने से, यहाँ पे पूर्ति वर्ड को हटा दीजिएगा, प्रसन्नता की आवश्यकताओं के पूरा होने से व्यक्ति को प्रसन्नता मिलती है। ठीक। और जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जो हेडोनिक प्रसन्नता है यह व्यक्तिगत प्रसन्नता पर केंद्रित होती है। जैसे आप एग्ज़ाम में अच्छे नंबर ले आए, या <clears throat> आपकी जॉब लग गई, या आपने क्या किया, आपने बहुत अच्छा खाना खा लिया, अपने मित्रों के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में पार्टी कर लिया, या किसी समुद्र के बीच पे जाके आप सन बाथ ले रहे हैं, तो ये सब जो प्रसन्नता है, ये सभी प्रसन्नताएँ किससे संबंधित हैं? ये हेडोनिस्टिक happiness से रिलेट करती हैं। ठीक है। इसके साथ साथ हम बात करते हैं हेडोनिक ट्रेडमिल सिद्धांत। अब हेडोनिक ट्रेडमिल सिद्धांत क्या है? तो इसका मानना यह है कि जैसे कई बार वो कहते हैं कि जो अमीर व्यक्ति होते हैं वो बहुत सुखी होते हैं, प्रसन्न होते हैं, बट यहाँ पर इसका थोड़ा सा विपरीत चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि कई बार देखा गया है कि जो गरीब लोग होते हैं, गरीब लोग जिनके पास पैसों की कमी होती है और आसपास उन अनेक समस्याओं से भी ग्रसित होने के बाद भी वो अमीर व्यक्तियों से ज़्यादा प्रसन्न दिखाई देते हैं। तो इस सिद्धांत के अनुसार हम कह सकते हैं कि जो प्रसन्नता है उसे पैसों से नहीं खरीदा जा सकता। ठीक है, प्रसन्नता जैसे लक्षण को प्राप्त करने के लिए पैसा प्राप्त करना व्यर्थ है। अब होता क्या है, दूसरी चीज़ इसमें इम्पोर्टेंट क्या है कि चाहे आपके लाइफ में दुख आया हो चाहे सुख आया हो, ठीक, व्यक्तिगत दुख हो या व्यक्तिगत सुख हो, वो एक टाइम के बाद वापस पुराने लेवल पे आ जाता है। जैसे आपको आपकी लॉटरी लग गई, यहाँ पर जो एग्जांपल दिया गया उसी को देखते हैं। जैसे आपकी लॉटरी लग जाए मान लीजिए, अब लॉटरी में आप बहुत सारा पैसा मिल गया आपको, लेकिन वो जो happiness मिला उस लॉटरी लगने से, वो क्या बहुत ज़्यादा देर तक रहेगा? वो ज़्यादा से ज़्यादा कुछ दिन तक या कुछ महीने तक रहेगा, और आपके पास जैसे ही पैसे आ जाएंगे फिर आपकी लाइफ स्टाइल उसी के अकॉर्डिंग हो जाएगी। और फिर होगा क्या, कि वो जो happiness था वो वापस एडॉप्ट हो जाएगा पुराने लेवल पे। समझ रहे हैं? वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि अच्छी एवं बुरी घटनाएँ अस्थायी रूप से व्यक्ति को प्रभावित कर सकती हैं, परंतु ऐसा देखा गया है कि अधिकांश लोगों की खुशी, प्रसन्नता अपने सामान्य स्तर पर वापस आ आकर समाप्त हो जाती है। मतलब जैसे आप बहुत ज़्यादा खुश हो गए तो क्या हमेशा आप खुश ही रहते हैं? नहीं। आप क्या करते हैं, थोड़े दिन बाद आप वापस नॉर्मल लाइफ में आ जाते हैं, जैसे पहले थे वही चीज़ वहाँ पे पूरा फिर से पहुँच जाते हैं। तो इसीलिए इस सिद्धांत को सुखवादी अनुकूलन, हेडोनिक एडाप्टेशन कहा गया है और ये जो पूरी प्रक्रिया है इसे हम हेडोनिक ट्रेडमिल भी कहते हैं। तो ये तो बात हो गई हेडोनिक की। अब हम यूडेमोनिक की बात करते हैं, जिसे हम कहते हैं परम आनंद प्रसन्नता। तो देखें यहाँ पर बताया गया है कि अरस्तु ने अपने अध्ययनों में परम आनंद विषयक प्रसन्नता की चर्चा की, यानी Hedonism Happiness के बारे में बात किया, और यह दृष्टिकोण सद्गुणों के साथ-साथ मानवीय उन्नयन पर बल देता है। मतलब केवल सांसारिक सुख नहीं, एक आत्मिक सुख कह सकते हैं। और जैसे मैस्लो ने बताया था कि पर्सन जो है वो अचेतन का गुलाम नहीं है, व्यक्ति अचेतन का गुलाम नहीं है, व्यक्ति के अंदर अपनी उन्नति करने की क्षमता है और वो अपनी उन्नति कर सकता है। तो यहाँ पर वही चीज़ें हैं कि परमानंद प्रसन्नता हमारी सामर्थ्य शक्तियों के अनुभवों का परिणाम है। हम सर्वाधिक प्रसन्न तब होते हैं जब हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर लेते हैं और असाधारण प्रतिभाओं को विकसित करने में सफल हो जाते हैं। वहीं पर आगे देखें तो बताया गया अरस्तु ने परम आनंद प्रसन्नता को आत्मबोध के रूप में परिभाषित किया, जैसा कि मैस्लो ने सेल्फ रियलाइजेशन किया था, या आप कह सकते हैं कि जो ऋषि मुनि, हमारे अगर देश की बात करें तो ऋषि मुनि महात्मा, उन सभी ने परमानंद प्रसन्नता को ही सबसे मेन माना है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो आंतरिक और गुप्त शक्तियाँ हैं उनकी अभिव्यक्ति एवं पूर्णता अनुभव करना, यही सेल्फ रियलाइजेशन है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है। और इसी प्रसन्नता को हम क्या कहते हैं, परमानंद प्रसन्नता का दृष्टिकोण कहते हैं, Eudiamonic Happiness कहते हैं। अब इस प्रकार की प्रसन्नता का अनुभव तब होता है जब हम अच्छा जीवन वास्तविक आत्मा के साथ जीते हैं। मतलब अच्छा जीवन तो जी रहे हैं, लेकिन जो आपकी रियलिटी है, जो आपकी वास्तविकता है, आप क्यों आए हैं, आपका क्या उद्देश्य है, उन सबको जानते हुए जीते हैं और अपने अंदर सद्गुणों का विकास करते हैं। जैसे जिस प्रकार हमारे मूल्य, सद्गुण, आवश्यकताएँ एवं प्रतिभाएँ हमारे जीवन को निर्देशित करती हैं, ठीक है। यह दृष्टिकोण मैस्लो द्वारा निर्मित सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के ही समान है। तो इस क्लास में यहाँ पर एक और देख लेते हैं वाटरमैन ने क्या बताया, फिर हम ख़त्म करेंगे। इस वाटरमैन का जो अनुभव था वो ये था कि जब हम उन क्रियाओं को करने में लीन हो जाते हैं जो हमारे मूल्यों एवं सद्गुणों को अभिव्यक्त करती हैं और हमें स्वयं को समझने का अवसर प्रदान करती हैं, जैसे मेडिटेशन करना हो गया। जब आप मेडिटेशन करते हैं तो आप अपने बारे में और अच्छे से जान पाते हैं और उसके बाद फिर जो लोग ज़्यादा मेडिटेशन करते हैं फिर वो फिर जो स्टेज है योग की स्टेज, उसमें जो समाधि के बारे में बताया गया वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो इन परिस्थितियों में व्यक्ति में पूर्णता एवं अर्थपूर्णता का भाव जागृत होता है और हम अधिक ऊर्जावान महसूस करते हैं। लाइक स्वामी विवेक, स्वामी विवेकानंद हो गए या महात्मा बुद्ध हो गए या महावीर हो गए, ये सभी परमानंद प्रसन्नता को अर्जित करने वाले उदाहरण हैं, जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने उस परमानंद एवं आत्मज्ञान को प्राप्त करने के लिए अपने परिवार को, अपनी संपदाओं को, सबको त्याग दिया। समझ में आ गया? तो इसीलिए जो Eudiamonic Happiness है उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया गया है हेडोनिस्टिक की अपेक्षा। तो आज की क्लास में इतना ही, और नेक्स्ट क्लास कोशिश करूँगा कि बहुत जल्द आए। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।